आप लोग देखते होंगे कि जब भी हमारे देश में किसी भी राज्य में आपके विधानसभा चुनाव होते हैं तो वहाँ के जो मतदाता होते हैं वो वोट डालने के बाद और उसके बाद आप देखिए रिजल्ट आने के बाद वो सोचने लगते हैं कि हमारे राज्य का मुख्यमंत्री कौन बनेगा। उनके मन में ये भी सवाल रहते हैं कि आखिर मुख्यमंत्री का चुनाव किस तरीके से होता है, या फिर आप देखिए उनके मन में ये भी सवाल रहता है कि इसका मुख्यमंत्री का कार्यकाल, Chief Minister का कार्यकाल कितना रहता है, क्या इसे समय से पहले भी हटाया जा सकता है, और इसका काम क्या रहता है, इसकी नियुक्ति कौन रहता है। इस तरह के कई आपके दिमाग में सवाल चलते रहते हैं। तो हम लोग आज मुख्यमंत्री पद पर विस्तार से बात करेंगे और आपके राज्यों में भी चुनाव होते रहते हैं। अगर हम लोग सबसे पहले इसकी नियुक्ति की बात करें कि अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। क्या पूछ लेता है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है। तो संविधान का अनुच्छेद 164 अगर आप लोग पढ़ें तो इसमें मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करेगा, इस बात को लिखा गई है, एक इस ये बात लिखी गई है इसमें। तो आपके मन का एक डाउट क्लियर हो चुका है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है। अब आप लोगों के मन में यह भी सवाल आ रहा होगा, क्या किसी को भी उठा के राज्यपाल नियुक्त, राज्यपाल मुख्यमंत्री बना देगा? तो ऐसा भी नहीं है। देखिए, सबसे जिसे जिस पार्टी को बहुमत मिलता है विधानसभा चुनाव में, जिस भी पार्टी को बहुमत प्राप्त हो, होता है और उस बहुमत प्राप्त नेता जो उसका बहुमत प्राप्त नेता होता है उसे राज्य का मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्ति की जाती है। और आप देखिए कि अगर मान लीजिए कि किसी राज्य में पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं बनती, पूर्ण बहुमत नहीं मिलता है किसी भी पार्टी को, तो राज्यपाल क्या करेगा? तो याद रखिए राज्यपाल क्या करता है, सबसे बड़ी बड़ी पार्टी होती है जिससे कि सबसे ज़्यादा विधायक होते हैं जिसके पास, उसे बुलाया जाता है। अगर वो आप देखिए बहुमत नहीं जुटा पाता है, दूसरे नंबर की पार्टी को बुलाया जाएगा, इसी क्रम में रखा जाता है। और लास्ट में आप देखिए उस व्यक्ति को भी बुलाया जा सकता है जो ना तो ना तो विधानसभा का सदस्य है ना ही विधान परिषद का सदस्य है। अगर राज्यपाल को लगता है कि ये बहुमत जुटा सकता है तो उस व्यक्ति को भी छः महीने तक मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। लेकिन छः महीने के अंदर याद रखिए उसे किसी वो बहुमत जुटा लेता है तो अच्छी बात है, और बहुमत तो आप देखते हैं कि कुछ ही दिन में मालूम चल जाता है। और बहुमत जुटाने के बाद वो छः महीने तक बिना किसी विधानसभा विधान परिषद का सदस्य बने रहे, मतलब सीएम रह सकता है। लेकिन छः महीने के अंदर उसे सीएम पद पर रहना है तो उसे विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य बनना होगा। और ये आप लोगों ने कई बार उदाहरण देखे होंगे। अगर आप भी चाहें तो आप लोग सीएम बन सकते हैं छः साल महीने के लिए, बस आपको बहुमत मिलना चाहिए, राज्यपाल की नज़रों में होना चाहिए। आप देखिए बिहार के सीएम हैं नीतीश कुमार, वो तो विधान परिषद से चुनकर जाते हैं। और आपने देखा होगा पश्चिम बंगाल में ममता ममता बनर्जी, वो आपने देखा होगा विधानसभा चुनाव हार गई थी, फिर वो छः महीने तक मुख्यमंत्री बनी रही। छः महीने के अंदर आपने देखा होगा उन्होंने विधानसभा एक सीट खाली करवाई थी अपने जो विधायक थे, और फिर उन्होंने चुनाव लड़ा था। इसी तरह महाराष्ट्र में आप लोग चले जाइए, ऐसा होता रहता है, ठीक है। और राज्यपाल के पास नाममात्र का कार्यकारी अधिकार है, अधिकार है, लेकिन वास्तविक कार्यकारी अधिकार मुख्यमंत्री के पास होता है। नाम मात्र की शक्तियां होती हैं राज्यपाल के पास, बस राज्यपाल के नाम से एक तरह से आप देखिए काम होता रहता है, लेकिन वास्तविक शक्तियां किसके पास होती है? मुख्यमंत्री के पास। देखिए मुख्यमंत्री के पास इसलिए होती है कि मुख्यमंत्री जिम्मेदार होता है, जनता के प्रति जिम्मेदारी उसकी होती है, और उसे जन पाँच साल में आपने देखा होगा कि पाँच साल बाद उससे हर चुनाव में जनता के सामने जाना पड़ता है, उसके जो भी विधायक होते हैं उन्हें जनता के सामने जाना पड़ता है। लेकिन आप देखिए राष्ट्रपति मुख्य राष्ट्रपति या केंद्र में देख लीजिए या राज्य में आप देखिए राज्यपाल को जनता के बीच वोट मांगने के लिए नहीं जाना पड़ता है, वो जिम्मेदार नहीं रहता है। हालांकि राज्यपाल द्वारा प्राप्त विवेकाधीन शक्तियां राज्य प्रशासन में मुख्यमंत्री की शक्ति, अधिकार और प्रभाव, प्रतिष्ठा और भूमिका को कुछ हद तक काम कम कर देती हैं, जो राज्यपाल के पास विवेकाधीन शक्तियां हैं। एक व्यक्ति जो राज्य विधानसभा का सदस्य नहीं है उसे छह महीने के लिए मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जा सकता है, इस बात की बता चुका हूं। और उस समय उस समय सीमा के भीतर उसे राज्य विधानसभा की सदस्यता ग्रहण करनी होगी, और ऐसा ना करने पर उसे मुख्यमंत्री पद का त्याग करना होता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर सीएम के अगर हम लोग यानी कि मुख्यमंत्री के कार्यकाल की बात करें तो आप देखेंगे कि मुख्यमंत्री का कार्यकाल मुख्यमंत्री का कार्यकाल निश्चित नहीं होता है, वह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। लेकिन सामान्यतः आप देखिए कि राज्यपाल उसे तब तक बर्खास्त नहीं कर सकता है जब तक कि विधानसभा में बहुमत प्राप्त होता है। यदि वह विधानसभा में विश्वास मत खो देता है तो उसे त्यागपत्र दे देना चाहिए, अन्यथा राज्यपाल उसे बर्खास्त कर दिया जाता है। लेकिन ऐसा सामान्यतः माना जाता है, देखिए विधायक का कार्यकाल आप सभी जानते हैं पाँच साल का होता है, तो मुख्यमंत्री पाँच साल बना रहता है अगर उसे बहुमत प्राप्त है तो, ठीक है। अब बात आती है शक्तियों की कि आखिर मुख्यमंत्री की शक्तियां और कार्य क्या होते हैं। कार्य भी तो होना चाहिए, कुछ तो होते होंगे। तो मंत्रिपरिषद के संबंध में अगर हम बात करें तो आप देखेंगे कि राज्यपाल केवल उन्हीं व्यक्तियों को मंत्री के रूप में नियुक्त करता है जिनकी सिफारिश मुख्यमंत्री द्वारा की जाती है। तो आपने देखा होगा कि आप लोग कैबिनेट मंत्री सुनते रहते हैं ना, तो इनकी सिफारिश कौन करता है? मुख्यमंत्री जो नियुक्त किया जाता है वही करता है कि इसे आप देखिए मंत्री दर्ज मंत्री बना दीजिए। वह मंत्रियों के बीच विभागों का आवंटन और फेरबदल भी कर सकता है मुख्यमंत्री। वह पद से इस्तीफा देकर मंत्रिपरिषद का विघटन भी कर सकता है, क्योंकि मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद का प्रमुख होता है। और राज्यपाल के संबंध में अगर हम बात करें तो संविधान का अनुच्छेद एक सौ सड़सठ अगर आप पढ़ें तो इसके तहत राज्यपाल और राज्य मंत्रिपरिषद के बीच मुख्यमंत्री एक कड़ी के रूप में काम करता है। मुख्यमंत्री द्वारा महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग और राज्य चुनाव आयोग आदि के अध्यक्ष और सदस्यों जैसे महत्वपूर्ण अधिकारियों की नियुक्ति के संबंध में राज्यपाल राज्यपाल को सलाह दी जाती है। लेकिन आप देखते हैं कि राज्यपाल नियुक्ति नियुक्ति करता है।
राज्य विधानमंडल के संबंध में अगर बात करें तो सभी नीतियों की घोषणा उसके द्वारा सदन के पटल पर की जाती है मुख्यमंत्री द्वारा। वह राज्यपाल को विधानसभा भंग करने का की सिफारिश भी कर सकता है मुख्यमंत्री। और अन्य कार्य में अगर आप देखें तो वह राज्य योजना बोर्ड का अध्यक्ष भी होता है मुख्यमंत्री। वह क्षेत्रीय परिषद के क्रमवार उपाध्यक्ष के रूप में कार्य करता और कार्य करता है और एक समय में इसका कार्यकाल एक वर्ष के लिए होता है मुख्यमंत्री का। वह अंतर्राज्यीय परिषद और नीति आयोग का सदस्य होता है। इन दोनों परिषदों की अध्यक्षता हमारे प्रधानमंत्री साहब करते हैं। वह राज्य सरकार का मुख्य प्रवक्ता भी होता है मुख्यमंत्री। आपातकाल के दौरान राजनीतिक स्तर पर वह मुख्य प्रबंधक होता है आपका मुख्यमंत्री। राज्य के एक नेता के रूप में वह लोगों के विभिन्न वर्गों से मिलता है, उनकी समस्याओं के बारे में ज्ञापन प्राप्त करता है। वह सेवाओं का राजनीतिक प्रमुख भी होता है मुख्यमंत्री। तो यही कहानी है मुख्यमंत्री की। और आप सभी जानते हैं, देखिए जब भी विधानसभा चुनाव होते हैं तो उसके बाद मुख्यमंत्री पद काफ़ी चर्चा में रहता है, चारों तरफ छाया रहता है। तो यही कहानी है मुख्यमंत्री की। और मुझे लगता है अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो आप लोगों ने पढ़ा भी होगा पहले से। और इसमें अगर इस क्लास को कंप्लीट कर लीजिए तो इसमें भी जो भी आपके क्वेश्चंस आएंगे परीक्षाओं में उनके आंसर आप लोग बेहतर तरीके से दे पाएंगे। कुछ और आपकी सवाल हो तो आप लोग बताइएगा, हम उस पर भी बात करते रहेंगे, ठीक।